A very good afternoon to all of you यह जो सिरीज है Perfection IS के द्वारा Organize किया जा रहा है उन BPSC As parents के लिए जो कि आपको इस बार की BPSC जो है वो लिखना चाहते हैं आज के lecture में हम लोग medieval history discuss करने वाले हैं और इस lecture का पूरा focus जो है वो बिहार specific medieval history पे रहेगा अब आपको पता है कि बिहार specific जो questions आते हैं that constitute a sizable portion in your BPSC exam तो बिहार specific से आपको उमीद कर सकते हैं कि near about 6-7 questions जो हैं आपको medieval history segment से अगर आएं तो आ सकते हैं तो आईए discuss करते हैं बिहार specific medieval history तो medieval history जो है medieval history में हम लोगों को एक important नाम जो बिहार के context में आता है वो है आपका बक्तियार खिलजी का है ना तो आप देखेंगे कि बक्तियार खिलजी जो है वो काफी एक important personality है और बक्तियार खिलजी को credit दिया जाता है कि बिहार और बंगाल के आसपास के छेतरों में Islam को प्रचलित करने वाला प्रथम जो सासक था वो बक्तियार खिलजी था तो यूँ कहें कि बक्तियार खिलजी के बिहार और बंगाल आकरमन के बाद Islam और तुर्की सत्ता जो है वो इन provinces में बिहार और बंगाल में काफी popularize हुई अब बक्तियार खिलजी को जानने से पहले कुछ questions background से हम लोग discuss कर लेते हैं जैसे कि क्या बक्तियार खिलजी ही वो पहला वेक्ति था जिसको बिहार के लोगों ने पहली बार देखा कि हाँ भाई ये टर्किस है या यू कहे कि क्या बक्तियार खिलजी के आने से पहले कोई टर्किस इन्वेजन भारत में हुआ था या ना हुआ था या फिर यूसको ऐसा कह दे कि क्या बक्तियार खिलजी के आने से पहले बिहार के लोग इसलामिक इन्वेजन से अवेर थे की नहीं तो बक्तियार खिल्दी से पहले भी Islamic invasion बिहार में होते थे और इसका हमें जो सबूत है जो शाक्षे है वो मनेर copper plate inscription से मिलता है तो मनेर जैसे कि आपको पता है पतना के बगल में एक जगा है तो मनेर copper plate inscription जो है ये हमें आपको जानकारी देता है about a particular tax ये मनेर copper plate inscription जो मनेर में पाया गया है और इसमें एक tax का जिक्र है जिसका नाम रखा गया है तुरुषक डंडा तो तुरुषक डंडा क्या है तुरुषक डंडा एक tax है ठीक है जो मनेर के आसपास के लोगों को देना पड़ता था और ये तुरुषक डंडा जो है ये tax कौन लेवाई करता था तो उस समय मनेर का छेतर जो था वो गहादावाला जो king थे गहादावाला dynasty है ठीक है और गहादावाला king जो थे उनका नाम है आपको गोविंद चंदरदेव तो गोविंद चंदरदेव जो थे वो मनेर के आसपास के लोगों से tax लेते थे जो की है तुरुषक डंडा और ये tax लिया जाता था गहादावाला king के द्वारा गोविंद चंदरदेव के द्वारा कि तरकिस लोग मतलब इसलामिक लोग जब attack करें बिहार को तो उनसे लड़ने के लिए आपको फॉस चाही होगी तो वो जो खर्चा निकलेगा तरकिस के attack से जो पैसा होना चाहिए जिससे की लोग लड़ सके तो वही tax को कहते है तुरसक डंडा तो तुरसक डंडा क्या था तुरसक डंडा was a tax that was levied by गहदावाला किंग गोविंद चंदर देवा तो उस समय बिहार मनेर के आसपास का छेतर जो है बक्तियार खिलजी के raid से पहले गोविंद चंदर देव के द्वारा रूल किया जाता था और वो मनेर से लोगों से एक tax लेते थे जो तुरसक डंडा जो कि इस बात को साबित करता है कि बक्तियार खिलजी से पहले भी बिहार में Islamic invasions होते थे तो prelims में आपको दो तीन segment यहां पर important है question आ सकता है कि मनेर copper plate inscription कि tax की बात करता है तो आप लिखेंगे तुरसक डंडा या फिर question आ सकता है कि तुरसक डंडा क्या था तो तुरसक डंडा was a tax that was levied by गहादवाला king गोविंद चंदरदेव to fight against tax ठीक है जी या फिर question आ सकता है कि आपको वो कौन से गहादवाला राजा थे जो मनेर के आसपास के छेतरों में तुरसक डंडा लेवाई करते थे आपके आंसर होंगे गोविंद चंदरदेव तो ये जो मनेर copper plate inscription है ये हमें बक्तियार खिल्जी से पहले बिहार में इस्लामिक raids होते थे उसकी जानकारी देता है अपार्ट फ्रॉम डाट एक आपको scholar है तारानाथ तो तारानाथ जो हैं वो Buddhist scholar है उन्हों ने भी अपनी writings में इस बात को लिखा है कि हाँ बक्तियार खिल्जी से पहले भी बिहार में Islamic invasions होते थे तो मनेर copper plate inscription और तारानाथ का writing ये दोनों हमें suggest करता है कि बक्तियार खिल्जी से पहले बिहार में Islamic raids होते थे आएए अब बक्तियार खिल्जी के विसे में जानते हैं तो बक्तियार खिल्जी के नाम पे बक्तियार पूर है आपको पता है isn't it तो बक्तियार खिल्जी जो है वो ओरिजनली इंडिया के थे रही इनका जनम अफगानिस्तान के हिलमंद प्रोविंस में हुआ था और ये भारत लगभग 1193 में आये थे तो बक्तियार खिल जी came to India, went in 1193 अब ये टाइम देखिए आप 1193 1193 से पहले क्या है 1192 1192 से पहले क्या होगा 1191 तो 1191 में क्या हुआ तराइं का पहला लड़ाई फर्स्ट बैटल अफ तराइं का हुआ है 1191 और पहली बैटल तराइं की किसके किसके बीच में हुई है पिर्थवी राथ चौहन और मुहम्मद गोरी के बीच में isn't it ? और पहला तराहिन का लड़ाई जो था वो पिर्तवीराद चोहान जीद जाता है दूसी तराहिए की लड़ाई कब होती है 1192 में कंटेंडर वहीं है पिर्तवीराद चोहान और मुहमंद गोरी और तराहिन की दिद्टिय यूद में क्या होता है मुहम्मद गोरी जित जाता है तो हम कह सकते हैं कि जब मुहम्मद गोरी जीता था तराइम का लड़ाई उसी समय, उसी के एक साल बाद बक्तियार खिलजी भारत आये थे किसकी तलास में? जॉब की तलास में तो बक्तियार खिलजी वांटेड टू एन्रोल इंटू दा आर्मी अफ कुतुब अबक अब कुतुब अबक के विसे में आपको पता है कि मुहम्मद गोरी का स्लेव थे वो और जब मुहम्मद गोरी तराइम का दित्य लड़ाई लड़के वापस गोरी जा रहे थे तो भारत और भारत में जितने भी रियासत जो मुहम्मद गोरी ने जीती थी उसका निर्टित तो किसको दे दिया था कुतुब अबक को वही कुतुब अबक जो बाद में स्लेव डैनिस्टी या मामलुक डैनिस्टी बनाएगा तो ये जो बक्तियार खिल जी थे ये भारत आये थे 1193 में और ये आये थे कि कुतुब अबक की फाज में इन्हें जगा मिल जाए लेकिन अगें ये कैननाट एबल टू सिक्कियोर रैंक इन कुतुब अबक आर्मी मतलब कुतुब अबक की आर्मी में सर्व करने के लिए आपको बहुत सारी कैपबिलिटीज चाहिए थी और बक्तियार खिल जी जो है वो कुतुब अबक के आर्मी में एन्रोल नहीं हो पाया लाचारी में बक्तियार खिल जी क्या करता है कि उस समय यूपी के गवर्नर थे आपको हश्यमुद्दीन उगलबक ये नाम याद रखिएगा हश्यमुद्दीन उगलबक ये आपको यूपी के गवर्नर है ठीक है तो जब बक्तियार खिल जी को कुतुमुद्दीन अबक की फौज में काम नहीं मिला तो वो हश्यमुद्दीन उगल बक के पास चला गया जहां पे हश्यमुद्दीन उगल बक ने बक्तियार खिल जी के टैलेंट को पहचाना और उसे अपनी फौज में जगा दे दी तो prelims point of view से एक question ये भी आ जाएगा कि निमलिखित में से किसकी फौज में बक्तियार खिलजी ने सर्व किया है तो आपके आंसर क्या होंगे हुशामुदीन उगलबक क्लियर है ये चीज़ अब बक्तियार खिलजी के rates important है बक्तियार खिलजी का जो आक्रमन है attack वो important है तो topic है बक्तियार खिलजी rate यहां तक clear हो गया ना आप लोगों को बक्तियार खिलजी के विसे में दो चीज़ याद रखिएगा कि बक्तियार खिलजी के आने से पहले भी बिहार में Islamic invasions हो चुके थे और इसका example हमें मनेर copper plate inscription पे मिलता है मनेर copper plate inscription में एक खास तरह की tax tax तुरसक डंडा का जिक्र है और इस तुरसक डंडा कौन लिवाई करते थे तो उस समय के जो गहादावाला king थे गोविंद चंदरदेव और ये तुरसक डंडा क्यों लिया जाता था कि तरकिस जब भी attack करे तो उनसे attack करने के लिए जो पैसे की requirement होगी वो इस special tax से पूरी हो जाएगी और दूसरा जो हमारा साक्ष है वो है तारानाथ तारानाथ कौन है? बुद्धिस्ट स्कॉलर है और उनकी writing से भी हमें पता चलता है कि बिहार में बक्तियार खिल्दी से पहले भी Muslim invasions हो चुका था बक्तियार खिल्दी के बारे में हमने देखा कि 1193 में ये भारत आते हैं और कुतुबुद्धी नाबक की फाज में enroll करने की कोशिस करते हैं जहां पर उनको मौका नहीं मिलता है और मजबूरी बस फिर बक्तियार खिल्दी ने बिंगॉल में भी रेड किया है और बक्तियार खिल्दी ने फिर तिबद में भी रेड किया है ये तीन रेड हैं तीन आप कह सकते हैं इन्वेजन हैं बक्तियार खिल्दी के बिहार में दो बार उसने इन्वेड किया है 1198 में और दूसरा 1199 में बंगाल में 1204 और तिबबत में 1206 ठीक है अब हो सकता है कि प्रेलिंस में आपको कोश्चन दे दे कि इसमें ये आप्शन दे देगा और कहेगा कि based upon the year arrange the following rates of बक्तियार खिलजी मतलब कि उसके chronological order में बक्तियार खिलजी का जो rate हुआ है उसको आप arrange किजिए तो सबसे पहले बिहार बिहार कर बंगाल बंगाल के बाद तिबबत 1198 में जब बक्तियार खिलजी ने अटैक किया है तो इसमें उन्होंने करमसा रिवर को क्रॉस किया और करमसा रिवर को क्रॉस करके बक्तियार खिलजी ने मनेर को लूटा तो 1198 में बक्तियार खिलजी ने मनेर को लूटा है बिहार सरीफ को 1199 में लूटेगा ठीक है तो 1198 में बक्तियार खिलजी का मनेर इन्वेजन है और कौन सी नदी को क्रॉस करके वो आया तो करमशा नदी ये भी क्रोशन आपसे पूछा जा सकता है कि बक्तियार·खिल जी ने किस नदी को क्रोस किया था तो कौन सी नदी थी वो क्रमशा नदी क्लियर है ये चीज़ अब देखिए तो यहां से जब मनेर में बक्तियार-खिल जी ने प्लिंडर किया तो यहां से उसे रिच वेल्थ मिले काफी ज़्यादा धन जो है वो बक्तियार खिलजी इकठा कर पाया और इसकी वजह से बक्तियार खिलजी का पॉलिटिकल स्टेचर दिल्ली सल्थनत के सुल्तानों के सामने बढ़ गया ठीक है जी तो मनेर रेट जो बक्तियार खिलजी का 1198 का है इससे क्या हुआ कि बक्तियार खिल जी का जो political stature था जो राजनेतिक कद था दिल्ली सुल्तानों के नजरों में बढ़ गया और बक्तियार खिल जी को एक confidence भी मिल गया दूसरी raid करने के लिए और दूसरी raid फिर वो कप करता है 1199 में और यहां पे कहां पे attack करता है ओदंतपुरी ओदंतपुरी जो है वो medieval नाम है किसका बिहार सरीफ का तो यह भी question आप से पुछा जा सकता है कि निमलिखित में से बिहार के किस अस्थानों का मध्यकाली नाम ओदंतपुरी है कौन सा है ब जिहार शारीफ पे attack करता है बक्तियार खेल जी 1199 में और यही इसी attack में बक्तियार खेल जी क्या करता है कि नालंदा यूनिवर्सिटी को destroy कर देता है है अब नालंदा यूनिवर्सिटी आपको पता है ना it was the seat of Buddhist learning और नालंदा यूनिवर्सिटी को किस ने बनाया है कुमार गुत ने बनाया है और नालंदा यूनिवर्सिटी को destroy किस ने किया बक्तियार खेल जी ने कब destroy किया है 1199 में ठीक है उसके बाद उस समय बिहार के आसफास के छेतरों में मतलब तिरहुत के छेतरों में एक local dynasty चलती थी that was called as Karnat Kingdom तो बक्तियार खेल जी जब बिहार में आया ह बिहार में जब invasion हुआ है बक्तियार खेल जी का तो बक्तियार खेल जी ने दो powers को defeat किया है तो बक्तियार खेल जी has defeated एक किसको करनाट dynasty अब बक्तियार खेल जी जब आएगा बिहार में तो कोई ना कोई dynasty तो rule कर रहा होगा ना कुछ ना कुछ बिहार के parts को तो बक्तियार ख में आपको किसका असासन था करनाट डाइनिस्टी का तो करनाट डाइनिस्टी को हराया है कौन बक्तियार खिल जी ने हराया है करनाट डाइनिस्टी के जो किंग थे जिसको बक्तियार खिल जी ने हराया है वो है नर्शिंग देवा तो ये कोश्चन भी आप से आ सकता है कि बत करनाट डानिस्टी के कोई founder होंगे, isn't it, कोई ना कोई प्रथम सासक होगा करनाट वंस का, तो करनाट डानिस्टी was founded by नन्यदेव, करनाट डानिस्टी का संस्थापक कौन है, नन्यदेव, तो एक question ये आ सकता है कि करनाट डानिस्टी का founder कौन है, या फिर question आ सकता है कि करनाट dynasty का वो कौन सा सा सकता जिसको बक्तियार खिल जी ने हराया है तो नर्सिंग देव को हराया है लेकिन करनाट dynasty के founder कौन है नन्य देव और यह जो करनाट dynasty है यह आपको चला है 1097 से लेकर 1147 तक इतने दिन तक करनाट dynasty रही है 1097 से 1147 तक ठीक है जी किलियर है यह अब देखिए तो बिहार में करनाट dynasty को हरा दिया गया उसी तरीके से बंगाल बंगाल का रेड मैंने आपको बताया ना 1204 में है तो बंगाल में उस समय सेना डानिस्टी का सासन था ठीक है तो बिहार में किसको हराया बक्तियार खिल जी ने करनाट डानिस्टी को और बंगाल के रेड में बक्तियार खिल जी ने किसको हराया सेना डानिस्टी को लक्षमन सेना first अब सेना डैनिस्टी का बात चड़ा है तो question हो सकता है कि इतना ना पुछ के सेना डैनिस्टी से पूछ दे कि सेना वंस जो था वो निमलिखित में से भारत के किस छेतर में था तो बंगाल और सेना डैनिस्टी के भी कोई founder होंगे जिस तरीके से करनाट डैनिस समानता सेन के बाद आपको हिमानता सेन आएंगे हिमानता सेन के बाद विजया सेन आएंगे विजया सेन के बाद बलाल सेन है बलाल सेन के बाद लक्षमन सेन है लक्षमन सेन के बाद विश्योरूपम सेन है और विश्योरूपम सेन के बाद लक्षमन सेन टू है तो लक्षम नाया कि सेन वंस का वो कौन सा सासर था जिसको बक्तियार खिल जी ने हराया है 1204 में तो वो कौन है लक्षमन सेन फर्स और सेना डानिस्टी के फाउंडर कौन है समानता सेन तो चलिए वहराल हमने ये डिसकस कि अभी तक कि 1198 में बक्तियार खिल जी का पर्थम रेड होता है बिहार में मनेर में 1199 में बिहार सरीफ दितिय रेड होता है बक्तियार खिल जी का कहां बिहार सरीफ में बिहार सरीफ का वो important है आईए बक्तियार खिल जी का तीसरा rate हम लोग देखते हैं तो तीसरा rate जो बक्तियार खिल जी का है वो किस में है तिबबत में और तिबबत में बक्तियार खिल जी का rate कब है 1206 में ठीक है तो अब देखिए बक्तियार खिल जी क्या करता है कि बक्तियार खिल जी का capital उस कहां था आपको तो लखनोती जिसका पुराना नाम है लक्ष्मन बटी इसिंट इट तो लखनोती जो था वो capital था किसका ऐगतियार खिल जी का यहां लिग सकते हैं लखनोती तो बक्तियार खिल जी ने क्या किया 206 में कि बक्तियार खिल बंगाल से मूव किया कहा जाने के लिए तिबबत जाने के लिए ठीक है क्योंकि इसको तिबबत कैप्चर करना था और बंगाल में उसने अपने ट्रस्टेड लेफ्टिनेंट जो भरोसा का आदमी था अली मर्दान खिर जी उसको रख दिया कि भाई हम जा रहें तिबबत पे वक्त कौन सा है 1206 लेकिन यह जो तिबबत एक्सपेडिशन जो हुआ बक्तियार खिलजी का डाइट वास अफेलियोर ठीक है इसमें काफी जादा लॉसेस बक्तियार खिलजी को फेस करने पड़े क्यों बिकॉज आफ पहला रीजन तो यह रफ टरेन अब तिबबत का छेतर देखिए तिबबत का छेतर पहारी छेतर है उससे जो बक्तियार खिलजी के फौज थे वो इतनी पत्रीली जगहों से फैमिलियर नहीं थे तो जिसके कारण बक्तियार खिलजी को हेवी लॉस सहना परा और फाइनली फिर 1206 में बक्तियार खिलजी वापस बिंगॉल आ जाते हैं जहां पर बक्तियार खिलजी को नींद में अली मरदान खिलजी मार देता है तो बक्तियार खिलजी का देत कब है बक्तियार खिलजी का देत भी 1206 में है जब बक्तियार खिलजी तिबत के फेलियर कैमपेंज से वापस आता है तो नींद में अली मरदान खिलजी बक्तिय लग्तियार खिल जी के भी nobles होते थे, वो लोग क्या करने लगे कि अली मर्दान खिल जी के खिलाब plotting करने लगे, और अली मर्दान खिल जी को हटा के एक नया ruler जो है, वो बनता है, that is your shiran khil जी, ठीक है, तो बक्तियार खिल जी के बाद brief time तक कौन बना, आपको governor अली मर्दान खिल जी, अली मरदान खिल जी के बाद कौन बना? शिरान खिल जी ठीक है जी? अब आगे डिसकस करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप relation समझे कि दिल्ली के सुल्तान और जो ये सब बक्तियार खिल जी, ये सब डिसकस कर रहे हैं क्या relation होता था? देखिए दिल्ली में तो एक सुल्तान बैठते थे इसंट इट, जो दिल्ली सल्तनत आप लोग पढ़ेंगे नाशनल परस्पेक्टिव में, तो उसमें आप पढ़ेंगे दिल्ली सल्तनत में डैनिस्टी है, स्लेव के बाद आपको खिलजी जाते हैं, खिलजी के बाद तुगलक्स आते हैं, तुगलक के बाद सयद आते हैं, सयद के बाद लोदी जाते हैं तो टोटल पांच डैनिस्टी के समू को मिला के हम लोग दिल्ली सल्तनत कहते हैं, तो ये तो डैनिस्टी वो थी जो दिल्ली पे बैठे बैठे पूरे भारत को रूल करती थी अब ये जो बक्तियार खिलजी जैसे लोग थे ये सब बहुत मतलब इतने जादा इंपॉर्टेंट नहीं होते थे दिल्ली सुल्टान के लिए तो इसलिए तो बक्तियार खिलजी आया था अगर आब बात करेंगे तो स्लेव डाइश्टी में किया होता था कि जितने भी इम्पॉर्टन गवर्मेंट पोस्ट होते थे या जो भी इम्पॉर्टन एड्मिनिस्टरेटिव ऑफॉर्टी होती थी वो तर्किस जो होते थे सिर्फ तुर्कों को देते थे खिलजी अफगान ये सबों को मतलब की जो नहीं तक काफी छुटा हुआ जो पोस्ट होता था वो दिया जाता था तो खिलजी को जेनरली जो खिलजी ये क्या है ट्राइब है isn't it तो जो खिलजी होते थे उन्हें जेनरली दूर दराज का छेतर दे दिया जाता था वहाई खिलजी कम्यूनिटी के लोगों को हमेशा लड़ाई जगड़ा जो होता था, वो फेस करना पड़ता था, तो उसी तरीके से बक्तियार खिलजी को भी एबक के टाइम पिरियेट पे सर्विस तो मिली नहीं थी, तो इसने क्या किया था, he had started his own, इसने खुद का जिस तरीके से start-up होता है न, उस तरीके से बक्तियार खिलजी ने क्या किया, बंगाल और बिहार को capture करने का सोचा, अब दिल्ली सल्तनत की नजर बक्तियार खिलजी या बक्तियार खिलजी के successors पर तब पड़ेगी, जब काफी बरा सूबा जो है, वो capture कर लेंगे ये लोग, तभी न नियूस बनेगा, तभी न कोई जाके सुल्तान को बुलेगा कि भाई, बंगाल बिहार में एक खिलजी ट सुल्तान वहां के लोकल पावर्स को जीत लेते थे और दिल्ली सल्तनत के अंदर बंगाल और बिहार को हासिल कर लेते थे, कभी-कभी ऐसा होता था कि डिस्टेंस की वज़ा से बंगाल और बिहार के जो जनता थी, वो दिल्ली सल्तनत के खिलाफ रिबेल कर देती थी, कभी- इल्तुत्मिस वो पहला दिल्ली सल्तनत का सासक होगा जो बिहार को पहली बार दिल्ली सल्तनत के अधिन लाएगा। रहेंगे अभी तक दिल्ली सल्तनत का नजर इन लोगों पे नहीं गया हुआ है तो उसी बीच में बक्तियार खिलजी मर जाता है अली मरदान खिलजी आता है अली मरदान खिलजी को रिप्रेस कर देता है कौन शियान खिलजी और सियान खिलजी के बारे में discuss करते हैं हम लोग तो ग्याजुद्दीन इवाज सा जो था ग्याजुद्दीन इवाज सा यह बिहार और बेंगॉल का independent governor बना 1212 में 1200 12 में ठीक है अब ग्याजुद्दीन इवाज जो था he was an able king able king कहने का मतलब capable king था isn't it he had also bring strong navy इसने थोड़े दिनों में क्या किया एक काफी strong navy भी तयार कर दी उसके बाद ग्याजुद्दीन इवाज सा ने peace को restore किया कहा बिंगॉल और बिहार में peace was restored in बिंगॉल और बिहार अब यह जो activity है ग्याजुद्दीन इवाज सा की इसने alarm alarm मतलब खत्रे की घंटी बजाई किसको दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों में और उस समय जो दिल्ली सल्तनत का ruler था वो था आपको इल्तुत्मिस ठीक है तो इल्तुत्मिस को ख़बर आई कि भाई बिहार और बेंगॉल में एक बंदा है ग्याजुद्दीन इवासा वो बन चुका है राजा और वो दिल्ली सल्तनत के authority को नहीं मान रहा है अब क्या होगा इल्तुत्मिस जो है वो campaign करेगा against ग्याजुद्दीन इवासा तो 1224 और 1225 की बात है कि इल्तुत्मिस जो है he campaigned against ग्याजुद्दीन इवासा इन बिहाद तो 1224 और 1225 में एक battle हुआ है एक लड़ाई हुआ है जिसको कहता है battle of तेली गरही battle of तेली गरही ये important है battle of तेली गरही किसके किसके बीच में हुआ है between इल्तुत्मिस and इवासा ठीक है इसमें इल्तुत्मिस के बेटे जो थे वो represent कर रहे थे दिल्ली सल्तनत को इसमें क्या होता है battle of तेली गरही में इवासा हार जाता है तो इसमें question आ सकता है battle of तेली गरही कब लड़ा गया तो 1224 में ठीक है उसके बाद question आ सकता है कि battle of तेली गड़ी किसके किसके बीच में लड़ा गया तो battle of तेली गड़ी लड़ा गया है between Il Tuttmiss and Gyaasuddin Ivaasah अब पहला battle जो है ये हार जाता है Ivaasah तो अब Ivaasah को Il Tuttmiss compel करते हैं कि भाई जो पैसा खर्च हुआ है war में वो पैसा जिसको war indemnity कहते हैं तो Ivaasah was forced a huge war indemnity और साथी साथ Ivaasahah को कहा गया कि आपको दिल्ली की authority दिल्ली सुल्तान की authority को मानना पड़ेगा तो दिल्ली सुल्तान की authority को मानने का मतलब क्या हुआ कि दिल्ली सुल्तानों के नाम से आप अपने सिक्के struck किजिए सिक्के खुदवाईए जो भी सिक्के अब आप सर्कुलेट कराएंगे उसमें दिल्ली सुल्तान का भी नाम रहना चाहिए और साथी साथ regularly जो पैसा होता है जो tax होता है वो दिल्ली भेशते रहिए ये deal sign हुआ और ये जो थे आपको Ivaasah इस चीज को मान लिए लेकिन जैसे ही इल्तुतमिस वापस गया दिल्ली कि Ivaasah फिड़ से rebel हो गया ठीक है तो 1224-25 में बैटल अफ तेली गड़ी में हार गया Ivaasah और Ivaasah कौन है अब ही independent governor है बिहार और बंगॉल का जब हार जाता है Ivaasah तो इसको Ivaasah एक्सेप्ट करता है कि ठीक है तुम मतलब दिल्ली सल्तनत के अधीन हो जाओ दिल्ली सल्तनत को regularly पैसा पहुचाते रहो और मतलब दिल्ली सुल्तान का जो नाम है वो अपने सिक्कों पे स्ट्रक कराओ Ivaasah मान जाता है लेकिन जैसे ही Ivaasah वापस दिल्ली जाता है कि Ivaasah फिर से भागी हो जाता है और एक बार फिर Ivaasah को पकड़ के मिलिटरी एक्सपेडिशन करता है तो 1226 में फिर ग्याजुदीन Ivaasah और Ivaasah के बीच में लड़ाई होती है और फिर से Ivaasah हार जाता है लेकिन इस बार Ivaasah को पकड़ के मिर्तियु डंड दे दिया जाता है ठीक है जी अब Ivaasah को मार दिया गया 1226 में किसके दौरा इल्तुतमिस के दौरा अब बिहार का जो सुबा था वो डारेक्ट दिल्ली सल्तनत के अधीन आ गया तो इसलिए मैंने आपसे बोला था कि question आ सकता है पीटी में कि दिल्ली सल्तनत का वो कौन सा सुल्तान था जिसने बिहार को पहली बार दिल्ली सल्तनत का भाग बनाया तो वो कौन था इल्तुतमिस अब इल्तुतमिस के हाथों में जब बिहार आ गया तो अब जो गवर्नर्स होंगे जो बिहार में पॉइंट होंगे वो किसके गवर्नर होंगे दिल्ली सल्तनत के गवर्नर होंगे है की नहीं जी क्योंकि अब दिल्ली सल्तनत के गवर्नर होंगे बिहार किसके हाथ में आ गया है इल्टुत्मिस के बारे में आपको तो पता ही है न कि कुतुबुद्धी नाइबग का सलेव था ये इल्टुत्मिस का टाइम पिरिएड 1211 से 1236 तक है इल्टुत्मिस ने राजधानी सिफ्ट की थी फ्रॉम लाहॉर टु दिली कुतुबुद्धी नाइबग के टाइम पिरिएड में राजधानी लाहॉर थी वो इल्टुत्मिस था जिसने पहली बार राजधानी को लाहॉर से दिल्ली सिफ्ट किया था तो ये सब कुछ important इल्टुत्मिस से related हैं जो हम लोग national perspective में discuss करते हैं हाला कि ये lecture बिहार specific है लेकिन इल्टुत्मिस की बात चली तो मैंने आपको ये सब चीज़ बताया anyways तो 1226 तक आते हैं हम लोग क्या देखते हैं कि 1226 तक आते हैं बिहार जो है वो दिल्ली सल्तनत का एक सुबा बन जाता है और इल्टुत्मिस प्रथम गवर्नर जो अपॉइंट करता है वो है अल्लाउदिन जानी तो अब इल्टुत्मिस क्या करेगा कि गवर्नर इल्टुत्मिस अपॉइंट गवर्नर गवर्नर आफ बिहार और प्रथम गवर्नर अफ बिहार जो इल्टुत्मिस ने अपॉइंट किया वो कौन थे अलाओदिन जानी ये कोशन भी आप से आ सकता है कि अलाओदिन जानी किस दिली सुल्टान के द्वारा बिहार का गवर्नर बनाया गया था तो इल्टुतमिस अलाओदिन जानी के बाद कौन आएंगे सैफुद्दीन एबक ये आपको माइनर है ये आपको तुगरिल, तुगान, खान ये भी इंपोर्टन है नेक्स्ट गवर्नर जो आपके बिहार के हैं देखिए होता ये था कि गवर्नर तो ये दिल्ली सल्तनत वाले अपने रख देते थे लेकिन more or less गवर्नर जो बिहार और बेंगौल के होते थे वो autonomous काम करते थे क्यों क्योंक गवर्नर होते थे ये अपने सुगों में इंडिपेंडेंटली काम करते थे तो एक तीसे गवर्नर है तुगरिल, तुगान खान और तुगरिल, तुगान खान के बारे में important है कि he has fought battle with bulban, bulban के साथ इसकी लड़ाई हुई थी, bulban आपको पता है ये slave dynasty से related है, ग्याजुदि एक post होता था, तो 1246 से 1266 तक bulban जो है, वो राजा नहीं है, लेकिन king maker है, तो 1246 से 1266 तक bulban has served as a knife to नासुरदीन महमूद, ठीक है, तो नासुरदीन महमूद जो है, वो आपको इलतुतमिस के बेटे थे, जो रजिया सुल्तान के बाद आपको king बने थे, उसको serve करता है, और बाद में फिर 1266 से 1286 के बीच में, मतलब 1266 में जब नासुरदीन महमूद की मिर्ती हो जाती है, तो 1266 से 1286 तक bulban has become what, king, और यह bulban का policy है, blood and iron, यह आपको BPSC में पिछले बार question भी आया था, कि blood and iron policy दिल्ली सल्तनत की किस सुल्तान का policy है, तो किसका policy है, bulban का, तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि bulban का जो मिजास था, वो थोड़ा सा dictatorial का था, वो कभी accept नहीं कर सकता था, कि उसका कोई governor जो है, वो independently काम करे, तो इसलिए bulban ने चेताबनी दी तुग्रिल तुगान खान को, कि you have to accept the authority of दिल्ली सल्तनत, but तुग्रिल तुगान खान refused, और दिल्ली सल्तनत के किस सासर के साथ हुआ है, तो bulban, clear है यह चीज, तो अब bulban के बाद जो next dynasty आएगी, वो कौन से आएगी, खिलजी आएगी, isn't it, तो खिलजी के time period में बिहार की क्या स्थिती थी, वो देख लेते हैं, खिलजी जो है, वो second dynasty है, दिल्ली सल्तनत के, आप यहा जैसे पहली डैनिस्टी है, स्लेव डैनिस्टी, स्लेव डैनिस्टी को ही मामलुक डैनिस्टी भी कहते हैं, मामलुक डैनिस्टी, और स्लेव डैनिस्टी के फाउंडर कौन है, कुतुबुद्धी नैबक, isn't it, तो पहली डैनिस्टी है, स्लेव डैनिस्टी, स्लेव डैनिस् ये है दिल्ली सल्तनत और लोधी के बाद मुगल काल स्टार्ट हो जाता है मुगल जो है वो लोधी के बाद आएंगे दिल्ली सल्तनत जो आप पढ़ते हैं दिल्ली सल्तनत इन पाँच डाइनस्टी का अमल्गमेशन है जैसे स्लेव डाइनस्टी की बात करें तो 1206 से लेकर 320 तक slave dynasty है खिलजी जो है वो 1320 से लेकर 1296 126 से 1290 है 1206 से 1290 है आपको कौन slave dynasty पहले सही लिखा था मैं खिलजी जो है वो है 1290 से लेकर 1290 से लेकर 1320 तुगलक्ष जो है वो है 1320 से लेकर 1414 सयद्स जो है 1414 से 1451 लोदीज जो है 1451 से 1526 1526 में first battle of panipat होता है तो all together दिल्ली सल्तनत में कौन सी dynasties है ये 5 dynasties है तो आप कह सकते हैं कि लगभग सारे 300 साल जो है वो दिल्ली सल्तनत का काल चला है कभी कभी question ये भी आ जाता है ये dynasties आपको jumble dup कर दिया जाएगा और बोला जाएगा कि इसको arrange कीजिए sequential order में पहले कौन dynasties आया उसके बाद कौन सी dynasties आई ये elaborately जब हम लोग national perspective डिसकस करेंगे दिल्ली सल्तनत तब डिसकस करेंगे अभी मैंने इसलिए बताया आपको यहां तक बताया कि देखिए slave dynasty तक बिहार का क्या हालत है तो slave dynasty में iltutmish भी आ गया iltutmish का raid मैंने बता दिया है किसके साथ ग्याजदी निवाज के साथ उसके बाद बल्बन आएगा बल्बन भी slave dynasty का है बल्बन का attack किस से होगा तो बल्बन का attack आपका हुआ है तुग्रिल तुगान खान से अब slave dynasty खतम हो जाएगी दूसरी dynasty जो दिल्ली के सल्तनत पे बैठेगी वो कौन बैठेगी खिलजी और खिलजी dynasty के founder कौन है जलाल उद्दीन खिलजी है न खिलजी dynasty के बारे में important यह है कि खिलजी dynasty वो पहली dynasty थी दिल्ली सल्तनत की जिसने दिल्ली सल्तनत के areas को बढ़ाया है क्योंकि slave dynasty खिलजी से पहले तक दिल्ली सल्तनत में अभी उतनी maturity नहीं आई थी दिल्ली सल्तनत इतनी बड़ी dynasty नहीं बनी थी ना उसके पास उतने संसाधन थे slave dynasty तक कि वो दूर दराज के चितरों पे आकरमन कर सके लेकिन खिलजी तक आते आते दिल्ली सल्तनत has matured दिल्ली सल्तनत के पास इतने रिसोर्से आ चुके थे कि वो दूर दराज के छेतरों पे अटैक कर सके और इसी में आप अलाउदीन खिलजी का जब मिलिटरी कडियर पढ़िएगा तो देखिएगा कि अलाउदीन खिलजी और उसका जो सलेव था कौन? मलिक काफुर, मलिक काफुर को हजार दिनारी भी कहते हैं ये भी प्रेलिम्स में आ सकता है कि किसको हजार दिनारी कहते हैं मलिक काफुर को और मलिक काफुर किसका सलेव था? अलाउदीन खिलजी का तो अलावदिन खिल जी के time period पे दिल्ली सल्तनत जो है वो दूर दराज के छेतरों में फैली है अब इसी करम में अलावदिन खिल जी बिहार पे भी attack करेगा है ना तो 1297 का साल है isn't it जब अलावदिन खिल जी जो है he will attack बिहार और बिहार में किसको attack करेंगे दर्भंगा को ठी लोग लिख सकते हैं ठीक है तो जलावदिन खिल जी जो है वो कब attack करेंगे दर्भंगा को 1297 को 1297 में ये question भी आप से पूछा जा सकता है कि बताइए अलावदिन खिल जी ने कब attack किया है दर्भंगा को 1297 में और इस समय अलावदिन खिल जी के force का निर्तितर कौन कर रहे थ तो शेख इस्माइल, सेख इस्माइल जो है, सेख इस्माइल, he was leading the force of अलावदिन खिल जी और उस समय दर्भंगा का राजा कौन था शकर सिंग, तो ये question भी आ सकता है कि दर्भंगा का वो कौन सा राजा था जिसके खिलाफ अलावदिन खिल जी ने अभियान किया है, तो श सेख इसमाइल क्या करेगा सकर सिंग को अटैक करेगा पहली लडाई में सकर सिंग हरा देगा सेख इसमाइल को फिर सेख इसमाइल दूसरी बार चरहाई करेगा और दूसरी बार सेख इसमाइल सकर सिंग को हरा देगा यहां पर इंपॉर्टेंट है सकर सिंग जो दरभंदा के राजा हैं 1297 में दोनों अटाक हुआ है जब दित्तिय बार सकर सिंग हार जाएगा तो सकर सिंग को सेख इसमाइल बंदी बनाके अलाउदिन खिल जी के पास ले जाएगा अलाउदिन खिल जी के पास सकर सिंग का कुछ compromise sign होता है, agreement sign होता है जिसके अंतरगर सकर सिंग जो है एलाई बन जाता है, एलाई मतलब मित्र बन जाता है अलाउदिन खिल जी का और जब अलाउदिन खिल जी ने अपना सैनिक अभ्यान रंथम बोर के खिला किया था तो उसमें सकर सिंग ने अलाउदिन खिल जी का साथ दिया था 1997 तक से किस मतलब की सकर सिंग जो है he got defeated and he signed what a treaty with Allahudin Khilji अब इसमें एक example एक important है गया प्रसास्ती यहां से भी कभी question आता है गया प्रसास्ती क्या है तो गया प्रसास्ती प्रसास्ती मतलब होता है inscription inscription मतलब क्या होता है तो inscription का history में definition ही है कि any writing on the heart surface is called as inscription किसी भी ठोस वस्तू पर लिखी गई चीजों को सिला लेक कहते हैं अब ये ठोस वस्तू copper plate हो सकता है ये ठोस वस्तू कोई चटान हो सकता है ये ठोस वस्तू कोई भी pillar हो सकता है तो असोका का भी देखे ना pillar inscription मनेड में देखे copper plate inscription तो inscription क्या होता है किसी भी ठोस वस्तू पर लिखी गई चीज को हम लोग शिला लेक कहते हैं न तो inscription क्या है any writing on the heart surface is called as inscription और गया में एक inscription मिलती है जिसको कहते हैं गया प्रसास्ती और गया प्रसास्ती जो है उस समय के गया के राजा थे वन राज उनकी inscription है तो ये question भी आ सकता है कि गया प्रसास्ती में हमें गया के किस राजा के विसे में पता चलता है तो वन राज और इस गया प्रसास्ती में ये बताया गया है कि बल्बन के टाइम पिरियड में बल्बन मतलब इन से पहले है लावदिन खिल्जी से पहले में गया का आस पास का च्चेतर जो है वो दिल्ली सलतनत का हिस्सा था छीक है तो ये था आपका गया प्रसास्ती के बारे में जिसको आपको किस ने लिखवाया है वनराज ने लिखवाया है अब खिलजीज के बाद कौन सी डानिस्टी आएगी तुगलक्स तो तुगलक्स के टाइम पिरियेड में क्या होगा कि तुगलक के फाउंडर कौन है तुगलक डानिस्टी का वापस तो बंगाल से अगर दिल्ली आएगा तो कैसे आएगा जी बिहार होते हुए आगा न जी तो उस समय बिहार में अगें करनाट डानिस्टी याद है करनाट डानिस्टी मिथिला का छेतर जिसके फाउंडर थे नन्य देव अब यहाँ पर кिंग बदल गया है अब कौन से किंग हो गया है हर सिंग देव एजन्ट इस इट तो ग्याद डिन तुगलक जब वापस बंगाल से बिहार आ रहे थे तो रास्ते में उन्होंने क्या कि हर सिंग डेव को हरा दिया आप यहाँ पर देखे question आएगा बक्तियार खिल जी ने करनाट वंसके किस साथ को हराया तो नरसिंग देव हरसिंग देव को इसको किस ने हराया है हरसिंग देव को हराया है ग्याजुद्दिन टुगलकत ने और दोनौं किस वंस तरहने हैं कि सेना पती होता है उसका नाम है आपका मजदूल मुल्क ठीक है ये भी कुश्च ना सकता है मजदूल मुल्क जो था वो किसका गवर्नर था बिहार में तो आप बताएगा मुहम्मद बिन तुगलक का तो मजदूल मुल्क क्या करता है कि मजदूल मुल्क फिर से चरहाई कर द या किस पे हर सिंग देव पे और इसके बाद करनाट डानेस्टी जो है वो तूट जाती है और मुहम्मद बिन तुगलक के टाइम पिरियेड पे बिहार जो है वो फिर से दिल्ली सल्तनत का हिस्सा बन जाता है अब इसमें एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि अब जब बिहार हिस्सा बन गया दिल्ली सल्तनत का तो बिहार का कोई राजधानी भी बनाया जाएगा तो मुहम्मद बिन तुगलक के टाइम पिरियेड में बिहार की राजधानी बिहार सरीफ थी ये भी याद रखिएगा ये भी कोशना सकता है कि तुगलक बिहार का राजधानी कहां था तो बिहार सरीफ और तीसरा चीजी यह भी याद रखियेगा कि बिहार का जो अभी modern नाम आधुनिक नाम बिहार जो है वो भी तुगलग once के time period पे ही रखा गया है तो यह भी कोशना सकता है कि बिहार का जो अपना नाम अभी बिहार है वो किस dynasty के time period पे रखा गया तो आपको dynasty के time period पे अब मुहम्मद बिन तुगलक की बात कर रहे हैं तो मुहम्मद बिन तुगलक का एक governor तो हो गिया मजदूल मुल्क दूसरा एक और important administrator जो है वो है मलिक बाया तो ये भी question मलिक बाया भी important है क्योंकि मुहम्मद बिन तूगलक के तो मुहम्मद बिन तुगलक से दो नाम याद रखिएगा मजदूल मुल्क जो सेना पती है जो governor भी रहे है बिहार के और दूसरा कौन है आपका तो दूसरा है आपको मलिक बाया जिसको मलिक इबराहिम भी कहते हैं ठीक है जी उसके बाद तुगलग डाइनस्टी जो है तो यह मुहम्मद बिन तुगलग से एक दो चीज़ अफैक्ट और याद कर लेते हैं कि मुहम्मद बिन तुगलग के टाइम पिरियेड में ही आपको फेमस सूफी सेंट है याहिया मनेरी यहिया मनेरी कौन है यहिया मनेरी प्रसिद सूफी संथ है जो मुहम्मद बिन तुगलक के टाइम पिरियेट पे रहे हैं और यहिया मनेरी ने दो किताब लिखी है जहां से कोश्चन आता है इसको मैं रब कर दे रहा हूँ ठीक है यहिया मनेडी जो हैं यह इस्ट्रेट कुश्चन आ जाएगा आपको कि यहिया मनेडी निमलिखित में से किस तुगलग वन्स के संकालीन थे तो मुहम्मद बिन तुगलग के और यहिया मनेडी ने दो बुक लिखी है ठीक है वो दो बुक कौन कौन से हैं यह हमेशा कुश्चन आते रहा है ठीक है तो दो बुक है एक है मालफूजात मालफूजात और दूसरा है मनी किबल असफिया मनी किबल असफिया यह दो बुक हैं किस की यहिया मनेडी की और ये किस time period पे लिखा गया है, मुहमग्मत बिन तुगलक के time period पे, ये तो यादी रखिएगा, मुहमद बिन तुगलक का time period कиya है 1325 से 1351, 1351 में मुहमद बिन तुगलक की मिर्ती हो जाती है और मुहम्मद बिन तुगलक के बाद दिल्ली तक्त पे कौन बैठता है फिरोसा तुगलक, फिरोसा तुगलक का टाइम प्रेट किया है 1351 से 1388, और फिरोसा तुगलक जो है, फिरोसा तुगलक पे एक बुक है, सिराते फिरोसाही, ठीक है, सिराते फिरोसाही, ये बुक है, औ इस सिरात फिरोसाही में इस बात का जिक्र है कि फिरोसा तुगलक ने उस समय के बिहार के सबसे प्रसिद सूफी संथ एहमद चिमर पोस से मुलाकात की थी ये नाम याद रखिएगा एहमद चिमर पोस ये कोश्चन आता है कि फिरोसा तुगलक ने बिहार में किस प्रसिद सू की बुला सफिया एक तो ये important है और यहिया मनेडी मुहम्मद बिन तुगलग के टाइम पिरियट के हैं मुहम्मद बिन तुगलग के बाद कोन आते हैं फिरोसा तुगलग का टाइम पिरियट 1351 से 1388 और फिरोसा तुगलग के विशर में कहा गया है कि इन्हों ने उस समय के प् जिनके time period पे तैमूर का invasion हुआ है तैमूर दा लंग जानते हैं आप तो तैमूर का जो attack हुआ है वो कब हुआ है 1398 में 1398 कभी-कभी question ये भी आ जाएगा को कि तैमूर ने कभ इंवेड किया है 1398 में और कभी ये भी question आ जाएगा कि तैमूर ने जब भारत पे आक्रमन किया था उस समय तुगलक बंस का सासर कौन था तो नासुर दीन महमूद तुगलक तैमूर के अटाक के बाद तुगलक बंस के तुटने के बाद क्या होगा कि दिल्ली का control फिर से बिहार में कमजोर होने लगता है और तुगलक के बाद बिहार जो है वो शड्की किंडम का part बन जाता तो ये था हमारा बिहार कब तक का दिल्ली सल्तनत तक का बात हमने कहां से स्टार्ट की थी बात हमने स्टार्ट की थी कि बक्तियार खिलजी से पहले क्या बिहार में इसलामिक इन्वेजन्स हुए थे आंसर है हां और इसका सबूत हमें कहां से मिलता है तो इसका सबूत हमें मन लेर कॉपर फ्लेट इंस्क्रिप्शन से मिलता है जहां पर तुर्षक डंडा टैक्स की बात की गई थी और साथी साथ तारानात जो बुद्धिस्ट स्कॉलर है उनकी रैटिंग से भी पता चलता है कि बिहार के आसपास के लोग बक्तियार खिलजी से पहले इसलामिक पावर् लेकिन उसे नौकरी नहीं मिली जिसके फल स्वरूप बक्तियार खिलजी जो है वो यूपी के उस समय के गवर्नर मलिक हश्मुद्दीन उल्पगलबक के पास जाते हैं और वहां पे वो सर्विस करने लगते हैं उगलबक ने बक्तियार खिलजी के टैलेंट को पहचाना और उसे जगा दे दी वहां से बिर्जापुर जो उसको जगा मिली थी किसको बक्तियार खिलजी को बिर्जापुर से बक्तियार खिलजी स्टार्टेड अटैकिंग दा अधर पार्ट्स ऑफ इंपायर और उसमें हम देखते हैं क्या कि बक्तियार खिलजी का चार रेड है दो र और लास्ट इन्वेजन है 1206 तिबबत पे बिहार का दोने इन्वेजन हमने विस्तार में चर्चा की कि पहला जो मनेर का इन्वेजन हुआ था बक्तियार खिल जी का उसमें कौन सी नदी क्रॉस की थी करमशा नदी क्रॉस की थी और मनेर को लूटा था मनेर को लूटने के उसके बंगाल का भी मैंने देखा कि बंगाल में उसने किस डाइनिस्टी को हराया सेना डाइनिस्टी को हराया सेना डाइनिस्टी पे भी अमनी चर्चा कर दी कि सेना डाइनिस्टी के फाउंडर कौन थे समानता सेन लेकिन जब अटैक हुआ था बक्तियार खिल जी पे तो उस से राजा थे वो नर्शिंग देव है ना जी तो यह सब हमने देखा फिर देखा कि बक्तियार खिल जी के कमडर हो जाता है और अब बक्तियार खिल जी का यही contribution था कि उसने बिहार और बंगाल के आसपास के छेत्रों को दिल्ली सल्तनत है जो की central authority है साथ ही साथ दिल्ली सल्तनत में अभी तक slave dynasty के time तक पुरा भारत नहीं आ गया है उनके अधीन भारत के बहुत सारे ऐसे सूबें हैं जो दिल्ली सल्तनत से अलग हैं लेकिन वहां पे कोई ना कोई लोकल राजा रूल कर रहा है तो उसी करम में बक्तियार खिलजी और बक्तियार खिलजी के successors भी हैं और उसी में फिर हम दे देखा है ग्याजुद्दीन इवाज के विसे में कि ग्याजुद्दीन इवाज जो है वो काफी अपने लिए नाम बना लेता है बिहार और बेंगौल के छेतर में और उसके बाद उस समय के जो सासक थे कौन इल्तुतमिस उनका ध्यान के इंद्रित होता है बिहार और बेंगौल में लेकिन जैसे ही इल्टुत्मिस वापस जाते हैं तो 1226 में फिर ग्याजुदीन इवासा बागी हो जाता है 1226 में फिर सैन अभ्यान होता है इल्टुत्मिस का जिसमें ग्याजुदीन इवासा को मार दिया जाता है और इल्टुत्मिस के टाइम पिरियेट से हम देखते हैं कि आ लाओदिन जानी के बाद सैफुद्दीन आबक आते हैं, सैफुद्दीन आबक के बाद तुग्रिल तुगान खान भी हमने important discuss किया था, क्योंकि कि तुग्रिल तुग्रिल तुगान खान की लड़ाई किसे हुई थी, बलबन से, बलबन कौन था, जिसका blood and iron policy था, जो नासुर लाओदिन महमूद के बाद राजा बनता है, ठीक है, तुग्रिल तुगान के बाद फिर हमने देखा किया, कि तुग्रिल तुग्रिल तुगान का लड़ाई होता है बलबन के साथ, और तुग्रिल तुग्रिल तुगान के बाद फिर बिहार में आपको खिलजी का, हमने contribution देखा बलबन के बाद खिलजी आ जाएंगे खिलजी में हमने देखा अलावदिन खिलजी का टाइम प्रियेट जब 1297 में अलावदिन खिलजी जो है से एक स्माइल को भेजता है दरभंगा के राजा सकर सिंग को अटैक करने के लिए वो भी हमने देखा था क्या हुआ था मुहम्मद बिन तुगलक का सेनपत जो गवर्नर था बिहार का वो कौन था मजदूल मुल्क और साथी साथ एक और नाम था मलिक बाया लेकिन मलिक बाया कौन है एड्मिनिस्ट्रेटर है और साथी साथ हमने देखा कि उस समें प्रसिद सूफी संथ याहिया मनेरी वो भी मु सिराते फिरोसाही वहां से हमें पता चलता है ठीक है उसके बाद फिर हमने देखा कि तुगलक्स जैसे तूटने लगते हैं तो तुगलक्स के तूटने के बाद फिर दिल्ली सल्तनत तूटने लगती है और फिर बिहार जो है वो शर्की किंडम शर्की किंडम आप देखिए अब नोबल थे फिरोसा तुगलग के जब दिल्ली सल्तनत तुगलग सल्तनत कमजोर होने लगी तो वो तुगलग वंस को छोड़के इस साइड में अपने लिए एक सेपरेट किंडम बना लेते हैं तो यह भी कोश्चन आप से आज़ता है कि सरकी डानेस्टी के किंग कौन है तो मलिक सवार जो है वो फाउंडर है तो यह जो लेक्चर था यह डिसकस करने का यही मतलब था कि दिल्ली सल्तनत में जैसे जैसे सल्तनत चेंज हुई है डानेस्टी चेंज हुई है वो ऐसे वैसे बिहार पे भी उसका राजनितिक प्रभाव परा है कोश्चन आपके इस ल मुलाकात की मनी किबुल असफिया किस सूफी संथ की रचना है उसके बाद मजदूल मुल्क जो थे वो किस तुगलक वन्स के गवर्नर थे वगेरा वगेरा इस टाइप का अब जाते जाते एक चीज़ और में बता देता हूं कि प्रसिद्ध मैथिली पोईट विद्यापती जिनोंने कीरती लता लिखी है वो करनाट किंडम के समकालीन है अब यहां से कुशन स्टेट ही आ जाएगा कि कीरती लता किताब है वो किस ने लिखी है विद्यापती ने लिखी है तो आप देख सकते हैं इस पूरे लेक्चर में हम लोग ने बक्तियार खिलजी से लेकर रन्हेट की तूरे आ टे आदा हम पुग कर दो हुआंते हैं तो।